English लैंग्वेज हमेशा से मेरा एक पैशन रहा है। मैंने जनरली ये देखा, जैसे मैं जब स्टूडेंट से सब बात करता हूँ या लोगों से बात करता हूँ तो वो एकदम से ना घबरा जाते हैं, कहाँ पे इज बीइंग लगाना है, कहाँ पे हैज़ बीइंग लगाना है, कहाँ पे वॉज बीइंग लगाना है। ये एक प्रॉब्लम का वो बन जाता है। आपने घबराना नहीं है। इस लैंग्वेज को ईजिली समझने के लिए हमें इस लैंग्वेज के कुछ पार्ट्स समझने पड़ेंगे। अब मैं आपको बड़ा सिंपल एग्जाम्पल लेता हूँ English बोलने का है। आप ये पांच चीज़ों तक पहुंच गए ना, आप आराम से English लैंग्वेज का Command पा लेंगे, ये मेरा विश्वास है।
अंग्रेजी में बात करो बिना डरे बिना शर्माए। Download josh talks English speaking app.
Hi everybody, आप सभी को मेरा करबद्ध नमस्कार। मैं Saurabh Sharma, I work in a corporate industry, लेकिन English लैंग्वेज हमेशा से मेरा एक पैशन रहा है और इस लैंग्वेज को क्रैक करना हमेशा से मेरा एक ड्रीम कह लीजिए या मेरा एक ऑब्जेक्टिव कह लीजिए रहता है। Because as Indians हमारी ये फर्स्ट लैंग्वेज नहीं थी और मुझे इस लैंग्वेज पे पकड़ पानी थी, ये मेरी बचपन से एक सोच थी। तो इसी लैंग्वेज को जब मैंने थोड़ा सा और, और समझा और इस चीज़ को और झांका, तो मैंने पाया कि इस लैंग्वेज को ईजिली समझने के लिए हमें इस लैंग्वेज के कुछ पार्ट्स समझने पड़ेंगे। और आज इस सेशन में हम उन्हीं पार्ट्स की बात कर रहे हैं which are called the parts of speech. अब मैं आपको बड़ा सिंपल एग्जांपल लेता हूँ English बोलने का या English को सीखने का। जैसे आप बोलते हैं शी इज़ अ गर्ल, ठीक है, आपने एक सेंटेंस बोल दिया, पर उसमें आपको सबसे पहले ये समझना पड़ेगा कि ये जो वर्ड्स जो हैं ये बने अल्फ़ाबेट से और फिर वर्ड्स ने आगे बनाया पूरा सेंटेंस। पर ये सेंटेंस के जो इंडिविजुअल वर्ड्स हैं, जो इंडिविजुअल शब्द हैं, ये क्या हैं? आज हम इसी सेशन में इन चीज़ों को जानेंगे। तो English में सबसे पहले इंपॉर्टेंट होता है, जो सबसे बेसिक चीज़ होती है वो होती है सब्जेक्ट एंड प्रेडिकेट। जैसे मैंने आपको अभी बोला शी इज़ अ गर्ल, तो शी सब्जेक्ट हो गया, इज अ गर्ल हो गया पूरा प्रेडिकेट। और ये बने होते हैं Parts of Speech से। Parts of Speech होते हैं कि जो आप बोल रहे हैं, जो आपकी स्पीच है, उसके क्या पार्ट्स हैं। तो सबसे पहले हम स्टार्ट करते हैं। पहला पार्ट होता है नाउन, फिर प्रोनाउन, फिर वर्ब, फिर adjective, adverb, preposition, conjunction and last is interjection. तो आइए एक एक को थोड़ा थोड़ा समझते हैं और फिर कोरिलेट करते हैं आपकी और मेरी अंडरस्टैंडिंग से। सबसे पहले पढ़ते हैं नाउन। नाउन जैसे आप सभी जानते हैं, जैसे English में कहते हैं संज्ञा। तो ये एक ऐसा पार्ट होता है जिसको सबसे पहले जानना बहुत जरूरी है। जो इसकी English की डेफिनेशन है, noun is a name of person, place, animal और ए थिंग। जैसे Ram is a boy, Ram noun है, बॉय नाउन है। तो जब भी English लैंग्वेज में आप किसी के बारे में जब कुछ बोलते हैं तो उस पॉइंट को कहते हैं, उस शब्द को कहते हैं नाउन। जैसे इसके अंदर राम के बारे में बताया और वो क्या है उसके बारे में बताया। अब नाउन्स के भी अपने ना थोड़े टाइप्स होते हैं। एक होते हैं प्रॉपर नाउन, एक होते हैं कॉमन नाउन, एक होते हैं कलेक्टिव नाउन, एक होते हैं एब्स्ट्रैक्ट नाउन। अब चलिए एक एक को समझते हैं। जैसे मैं आपको बताता हूँ, बड़ा सिंपल एग्जांपल लेते हैं, आजकल की लाइफ का एग्जांपल लेते हैं। यूक्रेन में आपको सबको पता है युद्ध चल रहा है, सो, बड़ा सिंपल सा एक आप अखबारों में या लोगों को या टीवी पे या सोशल मीडिया में आपको मिलेगा there is a war in Ukraine. तो अब इसके अंदर आपने देखा सब्जेक्ट भी आ गया, प्रेडिकेट भी आ गया, ठीक है। यहाँ प्रेडिकेट पहले आ गया, there is a war in Ukraine, ये सब्जेक्ट हो गया। अब आ जाइए Parts of Speech पे। मैंने आपको पहले बताया नाउन, तो इसके अंदर दो नाउन निकल कर आ गए, आप गेस कर सकते हैं, एक यूक्रेन और एक वॉर। बड़ा सिंपल है। इसी तरीके से English के लैंग्वेज आगे बढ़ती जाती है। अब आप देखना, आपने पहली लाइन पढ़ ली, there is a war in Ukraine, many people have died. Again अगली लाइन में आपको पीपल एक नाउन मिल गया। तो नाउन आपको हर सेंटेंस में मिलता जाएगा जहां जहां आप आगे English को करते रहेंगे। अब प्रॉपर नाउन का मतलब होता है एग्जैक्टली किसी का नाम, जैसे Geeta is a girl, Ram is a boy, Ukraine is a country, India is a country. Common noun हो गए जो आप सबके लिए इस्तेमाल होता है, जैसे बॉय है, हर लड़के के लिए इस्तेमाल होता है, Ram is a boy, Sita is a girl. फिर हो गया कलेक्टिव नाउन। अब कलेक्टिव नाउन थोड़ा सा हिंदी में नहीं होता, इसलिए थोड़ा सा वो अलग होता है, जैसे आर्मी, बटालियन, मॉब, क्राउड, जिसको हम बेसिकली हिंदी में झुंड बोल देते हैं। लास्ट English के अंदर एक थोड़ी अलग चीज होती है, वो होती है एब्स्ट्रैक्ट नाउन। एब्स्ट्रैक्ट नाउन का क्या मतलब होता है कि कोई ऐसी चीज जिसको आप महसूस कर सकते हैं, आप फील नहीं कर सकते, आप टच भी नहीं कर सकते, पर आप महसूस कर सकते हैं। जैसे जिसको हम हिंदी में कहते हैं अच्छे की अच्छाई, गुडनेस, बुरे की बुराई, बैडनेस, ऐसी चीजों को कहते हैं हम एब्स्ट्रैक्ट नाउन। तो यहां तक आपको नाउन का पार्ट समझ में आ गया। नाउन बड़ा बेसिक सा, आपको किसी भी जगह पे सबसे पहले ये देखना है कि ये किस तरीके का नाउन है, प्रॉपर है या कॉमन है, कलेक्टिव है या एब्स्ट्रैक्ट है। अगला पॉइंट हमारा आता है प्रोनाउन। अब प्रोनाउन क्या चीज है जी? ये चीज हिंदी में नहीं मिलती है, हिंदी में नहीं मिलती है। हिंदी में इसका सिंपल शब्द होता है वह। राम एक लड़का है, वह जा रहा है, तो कोई अलग से वर्ड नहीं है। सीता एक लड़की है, वह जा रही है। पर English लैंग्वेज के अंदर आपके लिए जो नाउन है उसके लिए एक स्पेसिफिक एक प्रोनाउन है, डिपेंडिंग अपॉन कि उसका जेंडर क्या है। जैसे Ram is a boy, Ram studies well, Ram plays well. तो बार बार राम राम ना बोल के हम बोलेंगे Ram is a boy, he plays well, he studies well. तो ही हो गया प्रोनाउन। अब थोड़ा सा अगर इसको और डेप्थ में जाएं तो प्रोनाउन शब्द कैसे आया? प्रो मीन्स फेवर में, तो वो नाउन के फेवर में खड़ा होता है। तो हिंदी के अंदर जैसे मैंने आपको बताया वह होता है, English के अंदर वो बदलता है। लड़के के लिए ही, मतलब मेल्स के लिए ही, लड़कियों के लिए शी, और कोई नॉन लिविंग ऑब्जेक्ट है या ऐसी चीज़ है जिसको आप ना मेल कह सकते ना फीमेल कह सकते ना आप उसे कुछ समझ सकते, तो आप उसके लिए इट इस्तेमाल कर देते हैं। It is very common to use if you are not clear कि वो मैस्कुलिन है फेमिनिन है।
अब क्या होता है कि हम हिंदी में बोलते हैं उसने अपने आप को मारा, तो हमारे लिए हिंदी में शब्द है अपने आप को, अपने आप, ठीक है ना। लेकिन English लैंग्वेज के अंदर कोई ऐसा स्पेसिफिक अपने आप का कोई एक दो शब्दों का फ्रेज नहीं है। तो जो प्रोनाउन यूज होते हैं उसे कहते हैं रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन। जैसे he killed himself, she slapped herself, she talked herself. तो ये हिमसेल्फ, हरसेल्फ जिसमें आप अपने आप को हिंदी में इस्तेमाल करते हैं, उसको English में कहा जाता है रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन। क्लियर है? अभी तक मैं रिकैप करूंगा। हमने नाउन पढ़े जो एक बेसिक है, संज्ञा जिसे कहते हैं, और फिर हमने प्रोनाउन पढ़े जो बिल्कुल ही एग्जैक्ट मिरर इमेज है वह के जो जो हम हिंदी में इस्तेमाल करते हैं। अब हम तीसरे पॉइंट पर आते हैं जो थोड़ा सा इंटरेस्टिंग है, वो है वर्ब, जो हमारी हिंदी में भी होती है क्रिया। आपकी जो करता है वो क्या कर रहा है, जैसे she plays well, he talks well, she sings beautifully. तो जो भी करने वाला काम है वो वर्ब होता है। अब आपको मैं थोड़ा सा आगे बताता हूं, वर्ब शब्द एक्चुअली आया है लैटिन शब्द वर्बम से, which means to do something. तो English ने उसको as it is copy paste किया और वर्ब शब्द हमारा बन गया क्रिया के लिए। अब English के अंदर दो चीजें थोड़ा सा आप ध्यान से समझिए। English में दो तरह की वर्ब्स होती हैं, एक होती है ट्रांजिटिव वर्ब, एक होती है इंट्रांजिटिव वर्ब। ट्रांजिटिव वर्ब वो होती है जो, जो जब कुछ हो रही होती है तो सिंपल एक्ट होता है, और इंट्रांजिटिव वर्ब वो होती है जिसके अंदर जब वो कुछ कर रही होती है तो सामने वाले पे उसका असर भी आता है। इसके एग्जाम्पल्स हम अभी देखेंगे। दूसरा, English लैंग्वेज के अंदर जो सबसे ज्यादा दिक्कत लोगों को आती है वो आती है वॉइस में, एक्टिव वॉइस, पैसिव वॉइस। मैं आपको समझाता हूं ये क्या होता है। जो हिंदी में हम समझ लेते हैं, कर लेते हैं, बिकॉज हमारे यहाँ पे इतना एडवांस नहीं है हिंदी के अंदर ये वाला Parts of Speech. जैसे आई रीड द बुक, ठीक है ना, आई हो गया आपका नाउन, रीड हो गया वर्ब, बुक हो गया आपका अगेन नाउन, बुक सभी के लिए कॉमन नाउन जैसे मैंने आपको बताया था। English के अंदर इसको बोलने का दूसरा तरीका है the book is being read by me. तो ये जो इज बीइंग रेड है ये सबसे ज्यादा आप कह लो वीक पॉइंट है English पीपल का जिनकी फर्स्ट लैंग्वेज English नहीं होती। बिकॉज कहाँ पे इज बीइंग लगाना है, कहाँ पे हैज बीइंग लगाना है, कहाँ पे वॉज बीइंग लगाना है, ये एक प्रॉब्लम का वो बन जाता है। मैं आपको बड़ा सिंपल इसका बताता हूँ कि एक्टिव वॉइस के अंदर क्या होता है, सब्जेक्ट पहले आता है, जैसे I read the book. Passive voice के अंदर जो करता होता है, जो सब्जेक्ट होता है वो पीछे चला जाता है, और जो प्रेडिकेट होता है, जो ऑब्जेक्ट होता है, वो आगे आ जाता है, the book is being read by me.
अब इज बीइंग रेड आएगा, हैज बीइंग रेड आएगा, वो डिपेंड करेगा कि आपकी जो क्रिया है वो पास्ट टेंस में है, प्रेजेंट टेंस में है, फ्यूचर टेंस में है। अगर प्रेजेंट टेंस में है तो इज बीइंग आ जाएगा, पास्ट टेंस में है तो वॉज बीइंग आ जाएगा। अब आते हैं हम एडजेक्टिव पे, अनदर पार्ट। तो मैं फिर आपको फिर से रिकैप करवा रहा हूँ। हमने नाउन पढ़ लिया, प्रोनाउन पढ़ लिया, हमने वर्ब पढ़ ली, अब हम आते हैं एडजेक्टिव पे। अब एडजेक्टिव अगेन लैटिन शब्द है एडजेक्शन। इसका मतलब होता है आपने किसी जेक्शन पे कुछ ऐड किया, जिसको हम हिंदी में सिंपल कहते हैं विशेषण, कि आप कुछ विशेषता बताते हो। देखो English ग्रामेरियंस ना एडजेक्टिव की परिभाषा बहुत स्पेसिफिक बताते हैं। Anything that defines the subject और the noun is an adjective. अब डिफाइन ना उन्होंने बड़ा सिंपल सा वर्ड दे दिया, पर यही हमारे लोग थोड़े कंफ्यूज हो जाते हैं कि क्या डिफाइन, किसको डिफाइन। डिफाइन का यह मतलब है कि वो उसे परिभाषित करता है। अब परिभाषित सिर्फ इसमें नहीं करेगा कि अच्छा है बुरा है, परिभाषित का अर्थ होता है कि वो नंबर तक बता सकता है। एडजेक्टिव चार हैं, चालीस हैं, एक करोड़ हैं। क्वांटिटी बता सकता है, दो ग्राम है, दस ग्राम है, बीस ग्राम है। क्वांटिटी स्पेसिफिक भी ना हो वो भी एडजेक्टिव होता है, जिसको हम कहते हैं कुछ, कुछ से थोड़ा ज्यादा, सम, लिटिल, मैनी, मोर। तो जब भी आप कहीं पढ़ें सोशल मीडिया पे, अखबार में, तो आप ये समझने की कोशिश करें कि जो नाउन की विशेषता बताई है वो कितनी है। जैसे मैंने आपको अभी यूक्रेन वॉर का ही बोला जो आजकल चल रहा है, the war has killed many people, many adjective है, पीपल नाउन है। अब मैनी में परिभाषित तो नहीं है ना कि एक लोग मरे, एक, एक सौ लोग मरे, एक लाख लोग मरे, कितने लोग मरे। तो ये आपको English लैंग्वेज के अंदर समझना पड़ेगा कि आपका जो एडजेक्टिव है वो किस डायरेक्शन में आपको पॉइंट कर रहा है। इसके भी बहुत सारे क्लासेस होते हैं, definitive adjective, indefinitive adjective, numerical adjective, qualitative adjective, quantitative adjectives, पर वो सब इन्हीं के ही रूप और स्वरूप है। तो अब चार चीजें पढ़ ली आपने। तो इसके बाद मैंने जनरली ये देखा, जैसे मैं जब स्टूडेंट से सब बात करता हूँ या लोगों से बात करता हूँ तो वो एकदम से ना घबरा जाते हैं, वो एकदम से ना इस चीज़ को अपने दिमाग में ला नहीं पाते कि ये क्या निकल के आ रहा है, नाउन निकल के आ रहा है, प्रोनाउन निकल के आ रहा है, एडजेक्टिव निकल के आ रहा है, क्या निकल के आ रहा है। आपने घबराना नहीं है, English कोई हवा नहीं है। मैंने आपको, मैंने आपको शायद ये पहले भी कभी कहा है कि ये बहुत साइंटिफिक लैंग्वेज नहीं है, बहुत ही नॉर्मल लैंग्वेज है। बस ये है कि आपको कोर बातें पकड़ लेनी है, और कोर बात English की क्या है, Parts of Speech है। तो जैसे कहीं भी आप कुछ पढ़ रहे हैं तो पहले ये देख लें इसमें नाउन कहाँ है, प्रोनाउन कहाँ है। दो बातें अगर आपने पकड़ ली नाउन प्रोनाउन की, तो बाकी चीजें आप अपने आप एडजस्ट करने लग जाएंगे। इसके बाद आता है एडवर्ब। एडवर्ब का काम क्या होता है, जैसे मैंने आपको बताया एडजेक्टिव का काम होता है खूबसूरती बढ़ाना किसकी, नाउन की। एडवर्ब का काम होता है खूबसूरती बढ़ाना किसकी, वर्ब की। English लैंग्वेज में है, जैसे हम हिंदी में कहते हैं वो गाती है बड़ा सुंदर, वो खेलता है बहुत बढ़िया।
तो अब क्या है ना, हमारे लिए तो हिंदी में हमने कह दिया बहुत बढ़िया, बहुत सुंदर, तो हमारे लिए ये अलग से कोई बहुत बड़ी तीस मार्खा वाली चीज नहीं है। पर English के अंदर क्या है, इसके लिए स्पेसिफिक वर्ड्स हैं और वो स्पेसिफिक वर्ड्स कैसे बनते हैं उससे इंसान कंफ्यूज हो जाता है। जैसे मैं आपको English में एग्जांपल देता हूं, she sings beautifully, ठीक है। अब अगर आप थोड़ा सा सिंग्स देखो तो वर्ब हो गई, ब्यूटीफुली एडवर्ब हो गया, because सिंग को उसे परिभाषित कर दिया कैसा गाती है, बहुत सुंदर गाती है। अब आप बोलोगे सर ब्यूटीफुल तो एडजेक्टिव था। ये English के अंदर एक चीज आती है जो हम स्टूडेंट्स, इंडियन स्टूडेंट्स आमतौर पर नहीं समझ पाते कि वर्ब का जो एडवर्ब का जो एडवर्ब है वो एडजेक्टिव से ही बन जाता है। आप समझे? ब्यूटीफुल तो एक नॉर्मल एडजेक्टिव है, आपने उसी पे आगे एल वाई ऐड करके आपने उसको एडवर्ब बना लिया। ये चीज आपको समझनी है कि अगर आप कहीं देख रहे हैं कि कोई वर्ड है वर्ब और उसकी खूबसूरती के लिए या उसको और परिभाषित कर रहा है तो वो किससे बना है, एडजेक्टिव से बना है, खुद नाउन से बना है, किससे बना है और वो उसे कैसे ऐड कर रहा है। सिंपल हो गया एडवर्ब। मैं फिर वही चीज आपको दोहराऊंगा, आप जब भी जो चीज पढ़े आप Parts of Speech को दिमाग में रखें और इसी ऑर्डर में रखें, noun, pronoun, verb, adjective, adverb. आप ये पांच चीजों तक पहुंच गए ना, आप आराम से English लैंग्वेज का Command पा लेंगे। ये मेरा विश्वास है, ये मेरा आपको आश्वासन है। आप इन पांच चीजों पहले ग्रिप बना लें, आपके लिए English लैंग्वेज क्रैक करना बहुत आसान हो जाएगा, because आपने वो English की कोर बातें पढ़ ली। आप कोई भी उठा लीजिए English की Grammar बुक, वो इन पहले पांच पे ही बिल्ड करती है। यही आगे फिर आपके क्लॉज बनते हैं, स्टेटमेंट्स बनते हैं, complex statement, standard statement, simple statements, फिर यही आपके सब्जेक्ट प्रेडिकेट है। तो इन पांच चीज़ों पे आपकी ग्रिप बन गई है। और इन पांच चीज़ों को रेफर करते हुए आप हमेशा अखबार पढ़ें या फिर हमेशा आप, अ, जो कोई फेसबुक पे या फिर कोई सोशल मीडिया पे आप कुछ, ट्विटर पे आप कुछ ट्वीट्स पढ़ते हैं, इनको रेफर करते बने। अब नेक्स्ट पॉइंट आता है हमारा प्रेपोजिशन। अब ये थोड़ा सा English में अलग चीज़ है। इसमें जनरली अगर आप देखें तो हम ये बताते हैं कि जो सब्जेक्ट है और जो ऑब्जेक्ट है उनके आपस में क्या कनेक्शन है। जैसे the cat sits on the table, ठीक है, तो ऑन हो गया प्रेपोजिशन। तो एक बिल्ली है the cat और एक टेबल है जहां वो जाके बैठेगी। तो अब हिंदी में जाके, हिंदी में कैसे बोलते हैं कि बिल्ली जाके ऊपर बैठ गई, तो ऊपर तो हो गया हमारे लिए तो हिंदी में विशेषण, तो हम ऊपर ही बोल देते हैं, ठीक है। लेकिन English के अंदर एक प्रेपोजिशन शब्द होता है जिसको आपको याद रखना पड़ता है कि किसके लिए कौन है। अब ये आपको याद रखना पड़ता है कि ऊपर के लिए ऑन है, अंदर के लिए इन है, साथ के लिए बिसाइड है, लेफ्ट के लिए लेफ्ट वर्ड है, राइट के लिए राइट वर्ड है। ये आपको चीज़ें याद रखनी पड़ती हैं English के अंदर। And the last form is interjection. जो हम बोलते हैं ना, अरे क्यों, उसे English में इंटरजेक्शन कहते हैं, जैसे hurrah we won the match, alas the cat is dead. So ये सब चीज़ें हैं। तो अब मैं फिर से एक बार आपको रैप अप करके बताऊंगा कि आप ये पांच चीज़ें पहले जो कोर है और ये उसके बाद ये चार चीज़ें, ये आप ध्यान रखें। English लैंग्वेज आपके लिए बहुत सिंपल हो जाएगी, आपको लिए क्रैक करना बहुत आसान हो जाएगा and you will start loving the language. धीरे धीरे आपकी ग्रिप बन जाएगी, आपको अपने ऊपर मजबूती महसूस होगी, आपको सब्जेक्ट में महसूस, मजबूती महसूस होगी, आपको कमांड आएगा and you will start enjoying the language. Last time मैं आप सबको ये कहना चाहूँगा कि, अ, never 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 give up. आप लगे रहिए, आप कोशिश करते रहिए, इट विल ब्रिंग रिजल्ट्स। कभी थोड़ा टाइम लगता है पर रिजल्ट्स ज़रूर आते हैं। और रिजल्ट्स आने का बड़ा क्लियर लॉजिक है कि आप जिस चीज़ पे बहुत फोकस करते हैं आपकी एनर्जी उस डायरेक्शन में जाती है और एक नया रूप स्वरूप उसमें से निकल कर आता है। I give you an example. Albert Einstein, जब वो बहुत छोटे थे तो उनकी टीचर ने उनको रिजेक्ट कर दिया था, राइट? लेकिन वो अपनी स्टडी पे लगे रहे, लगे रहे, लगे रहे। थ्योरी ऑफ रिलेटिविटी उन्होंने प्रोड्यूस करी, तो आज वो पूरे वर्ल्ड के लिए एग्जाम्पल है कि किस तरीके से एक इंसान अगर लगा रहता है, लगा रहता है, लगा रहता है तो ही reaches. And you must always remember एक चीज़ कही गई है, and miles to go before I sleep, and miles to go before I sleep. जब तक आपकी चीज़ आप मुकम्मल ना कर लें, आप थके ना, आप हारे ना, आप सोए ना, और हासिल करके फतेह पाके ही आप उसको एंजॉय करें। That's it from my side. Thank you.
क्योंकि आप josh talks देख रहे हैं तो जाहिर सी बात है कि आप अपनी ज़िंदगी में कुछ बड़ा करना चाहते हैं और वो सारे स्किल्स सीखना चाहते हैं जिनसे आप अपने सपने पूरे कर सकें। और आपके इन्हीं सपनों को पूरा करने में मदद करता है josh talks का English Speaking app, जिसमें हम आपकी मदद करते हैं उन सारे स्किल्स को सीखने में जिनसे आप बाकियों से आगे बढ़ सकते हैं। चाहे English बोलने में कॉन्फिडेंस और फ्लुएंसी की कमी हो या पर्सनालिटी डेवलप करने में परेशानी हो रही है, इस सब के लिए आपको वन स्टॉप सोल्यूशन हम देना चाहते हैं और इसका नाम है josh talks English Speaking app. तो इंतजार किस बात का है, आज ही डाउनलोड कीजिए josh talks English Speaking app और अपनी सक्सेस की तरफ एक नया कदम बढ़ाइए। Click the link now.